नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस Video में हम लोग साइंस का प्रैक्टिस सेट एट करेंगे और इसमें हम लोग कुल थर्टी एट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। आप लोग चेकआउट कीजिए कि आप लोग साइंस में कितना प्रिपेयर हो पाए हैं। इस क्वेश्चंस को आप लोग सभी जो है लगाइएगा, यानी कि इस Video में आप लोगों को जितना भी क्वेश्चंस मिलेगा आप लोग सभी क्वेश्चंस को हल कीजिएगा और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन कवर करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि धोवन सोडा या वॉशिंग सोडा, देखिए धोवन सोडा और वॉशिंग सोडा दोनों एक ही होता है, ठीक है। इसका रासायनिक नाम क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि sodium carbonate. Sodium carbonate N A two C O three क्या होता है? N A two C O three ये होता है सोडियम कार्बोनेट का रासायनिक सूत्र, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे है यहाँ पे कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड है। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। और आपको पता ये होना चाहिए कि विटामिन बी और सी ये दोनों जो है पानी में घुलनशील होता है और बाकी जितना भी विटामिन बचा वो सभी वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो रतौंधी जो है विटामिन ए की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या होता है? तो लाफिंग गैस का जो रासायनिक नाम होता है वो नाइट्रस ऑक्साइड होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो C S O four into half H two O क्या होता है? C S O four into half H two O. और आपको पता होना चाहिए कि जिप्सम से इनको बनाया जाता है, किससे? जिप्सम से ये बनता है, ठीक है। आगे है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत जो है आंवला है। Option number C right answer रहेगा। फ्रेंड्स, ये सेट अगर आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगे या फिर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिएगा। अगला है बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि vitamin B one. Vitamin B one के कारण ही जो है, कमी के कारण ही जो है बेरी बेरी नामक रोग होता है। नेक्स्ट वसा में घुलनशील विटामिन है, तो वसा में घुलनशील कौन है? ये सभी है, ए डी के ई, ये सभी जो है कितना, ए डी ई के, ये चारों जो है वसा में घुलनशील है, जबकि बी और सी, विटामिन बी और सी ये दोनों पानी में घुलनशील विटामिन है। नेक्स्ट है जल में घुलनशील विटामिन कौन है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि बी और सी दोनों, अभी जस्ट मैंने ऊपर में ही आपको बताया था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो सभी को पता होगा रतौंधी होता है। विटामिन सी से स्कर्वी होता है, ठीक है, और खून की कमी से जो है एनीमिया रोग होता है, ठीक है। एक ज़रूरी सूचना, अगर आप लोग मॉक टेस्ट लगाने के बारे में सोच रहे हैं या आपको मॉक टेस्ट लगाना हो तो आप लोग Unacademy पर आ सकते हैं। अगर आप लोग स्पेशली SSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत सारे मॉक टेस्ट अवेलेबल हो गए हैं।
इन सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया हुआ है, आप लोग चेकआउट कीजिए जा करके, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। चलिए मैं अब आपको बताता हूँ कौन कौन सा जो है आपको मॉक टेस्ट मिलने वाला है। एक तो है आपका weekly current affairs mock test, यहाँ पे ड्यूरेशन दिया गया है कि कब से कब तक चलने वाला है और ये मॉक टेस्ट जो है कब कितना है और कितने बजे से स्टार्ट होगा। आगे है इंग्लिश मेंस का, ठीक है, फिर मैथ मेंस का, फिर अगर आप लोग S S C C G L mains की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए अगर मॉक टेस्ट चाहिए तो आप लोगों को Unacademy पर मिल जाएगा, जो कि चार मॉक टेस्ट है और ये दस बजे से स्टार्ट होगा और ये वीकली होने वाला है, ठीक है, जो कि S S C C G L mains का होने वाला था, ठीक है। अगर आप लोग S S C C H S L previous years paper का मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं टायर वन का, तो ये जो टेस्ट आपको थर्टी वन टेस्ट दिया गया है, आप लोग जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। अगर दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए भी आप लोग तैयारी करना चाहते हैं C G L C H S L के लिए, तो इसके लिए भी बहुत सारे यहाँ पे अवेलेबल कर दिया गया है टेस्ट, आप लोग जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप SSC Combat में भाग लेते हैं तो जिसमें आपको चालीस क्वेश्चन मिलेगा, पचास मिनट का समय रहेगा। आप लोग अगर रैंक ला, अच्छा रैंक लाते हैं, यानी कि एक से तीन लाते हैं, तो आपको एक ईयर का जो है यानी कि वन ईयर का SSC plus subscription free मिलेगा। बाकी आपके रैंक के हिसाब से स्कॉलरशिप मिलेगा, ठीक है। और यूज अगर इनवाइट कोड पूछे तो Study Line अपने चैनल का कोड जरूर लगाना है, ठीक है। और कहीं भी पूछे तो आपको Study Line लगाना ही है, लगाना है, जिससे आपको क्या होगा, टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है। तो विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या होता है, थायमिन होता है। क्या होता है, thiamine. Option number B right हो जाएगा। और बाकी आपको पता है विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन ए का रेटिनॉल होता है। नेक्स्ट है आपके सामने कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है। तो जस्ट आपको मैंने बताया रेटिनॉल होता है विटामिन ए का रासायनिक नाम। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपके सामने बेकिंग सोडा, जिसको हम लोग खाने वाला सोडा कहते हैं, उसका रासायनिक नाम क्या होता है। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि sodium bicarbonate, N A H C O three. ये जो होता है ये बेकिंग सोडा अर्थात खाने वाला सोडा का रासायनिक सूत्र होता है। नेक्स्ट विटामिन बी जो सॉरी बिना बुझा हुआ चूना, जो कि बिना बुझा चूना होता है, उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो बिना बुझा हुआ चूना है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सी ए ओ। और जिसमें बुझा हुआ चूना लगेगा उसमें ओ एच का होल ट्वाइस आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पूछा गया बिना बुझा हुआ चूना, तो सी ए ओ इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है शुष्क बर्फ कहाँ, यानी कि शुष्क बर्फ कहा जाता है किसको। तो शुष्क बर्फ जो है हम लोग किसको कहते हैं, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है उन्हें ही हम लोग क्या कहते हैं, शुष्क बर्फ कहते हैं उनको, ठीक है। आगे अश्रु गैस का रासायनिक नाम क्या होता है, यानी कि आंसू गैस का रासायनिक नाम क्या होता है, क्लोरोएसिटोफिनॉन। क्या होता है, क्लोरोएसिटोफिनॉन। इन्हें ही हम लोग अश्रु गैस के नाम से जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? स्कर्वी स्कर्वी रोग जो है विटामिन सी की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट है, विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? तो विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत जो है वो सूर्य का प्रकाश है। सूर्य के प्रकाश से हमें विटामिन डी प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटिन होता है। Option number B right answer रहेगा। नेक्स्ट है, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र C S O four into two H two O होता है, यानी कि option number B right answer रहेगा। नेक्स्ट है, नपुंसकता या बाद या बाध्यता किस विटामिन की कमी से होता है? तो नपुंसकता जो होता है फ्रेंड्स वो विटामिन ई की कमी से होता है। किससे? विटामिन ई के कमी से होता है। नेक्स्ट है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है? तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। क्या होता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ये विरंजक चूर्ण का सूत्र होता है। नेक्स्ट है आपके सामने कि रसायन सॉरी साधारण नामक रासायनिक सॉरी साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? सो साधारण नमक का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है सोडियम क्लोराइड, यानी कि एन ए सी एल। क्या होता है? N A C L sodium chloride होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपके सामने विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फिलोक्विनॉन। ये जो है विटामिन के का रासायनिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि मार्श गैस किसे हम लोग कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो मार्श गैस हम लोग जो है मीथेन को कहते हैं। किसको कहते हैं? मीथेन का option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट है, भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ड्यूटेरियम ऑक्साइड। इनको ही हम लोग जो है भारी गैस कहते हैं। ठीक है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड को। नेक्स्ट है कि भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जस्ट अभी मैंने आपको ऊपर में लिख करके बताया था कि भारी जल का सूत्र क्या होता है। तो भारी जल का क्या होता है रासायनिक सूत्र? D two O, option number C right answer रहेगा। नेक्स्ट है, मछलियों के यकृत के तेल में कौन सी विटामिन की बहुलता होती है? यानी कि विटामिन जो मछली होता है उसके यकृत के तेल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो सभी को पता होगा कौन सा विटामिन पाया जाता है, विटामिन ए पाया जाता है। क्या पाया जाता है? Vitamin A. मछलियों के यकृत के तेल में कौन सी विटामिन पाई जाती है? तो विटामिन ए पाई जाती है। Option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट है, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? तो कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि विटामिन सी। विटामिन सी को गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट रहेगा क्वेश्चन, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स रोग होता है। Option number D right answer होगा। और स्कर्वी विटामिन सी की कमी से रोग होता है। नेक्स्ट है, विटामिन शब्द किसने दिया था? तो विटामिन शब्द जो है फंक ने दिया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है?
इसका राइट आंसर होगा कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ये जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है। नेक्स्ट है जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? तो जिप्सम का जो रासायनिक नाम है फ्रेंड्स वो क्या है? कैल्शियम सल्फेट है। क्या है? Calcium sulphate. आगे कोबाल्ट किसमें पाया जाता है? तो कोबाल्ट किसमें पाया जाता है फ्रेंड्स? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी रहेगा, विटामिन बी ट्वेल्व। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि कोबाल्ट किसमें पाया जाता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व में, ठीक है। आगे रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है, तो रक्त का थक्का कौन बनाने में सहायक होता है? Vitamin K, option option number B right answer रहेगा। नेक्स्ट है विटामिन ए तथा विटामिन बी का आविष्कारक थे, यानी कि विटामिन ए और विटामिन बी के खोजकर्ता कौन है? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी रहेगा, यानी कि मैकुलन। मैकुलन ने ही विटामिन ए और विटामिन बी की खोज की थी, जबकि विटामिन की खोज फंक ने की थी। किसने? फंक ने। आगे रहेगा आंसर, आगे रहेगा आपके लिए अंतिम क्वेश्चन की, सॉरी अंतिम नहीं, ये विटामिन सी का आविष्कार किसने किया था? तो जस्ट अभी मैंने आपको बताया कि फंक जो है विटामिन ने, सॉरी विटामिन की खोज फंक ने किया था। वहीं बात करें हम लोग हॉलकट के बारे में, तो विटामिन सी की खोज हॉलकट ने किया था। किसने? हॉलकट ने, ठीक है। नेक्स्ट है कि अम्लराज, और आज के इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है कि अम्लराज जिसका, जिसको हम लोग एक्वारेजिया कहते हैं, इसका मिश्रण कौन सा है? देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कौन कर पाते हैं सही से। आप लोग कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन में कमेंट कीजिएगा कि आप लोगों का ये आंसर कौन कौन, यानी कि इसका आंसर सही दे पाते हैं आप लोगों में से, ठीक है। मैं अगर आप लोगों के लिए ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।